वहीं आपको बताते चलें कि समाजवादी पार्टी में टिकट बदलाव का दौर जारी है। akhilesh yadav की पार्टी सपा में कब किसका टिकट कट जाए, कट कर दोबारा मिल जाए और फिर कट जाए, इसका कोई पक्का नहीं कहा जा सकता। ताजा उदाहरण मेरठ का है, जहां महीने में तीन बार टिकट बदला जा चुका है। akhilesh yadav बदायूं से लेकर मेरठ और मेरठ और मुरादाबाद रामपुर तक की सीटों पर उम्मीदवार बदल चुके हैं। इन फैसलों में सपा की रणनीति पर सवाल खड़े होने लगे हैं। सपा में इस स्थिति पर पार्टी के लोग हैरत में हैं, तो भाजपा व रालोद सपा पर इस मुद्दे पर तंज कसने में पीछे नहीं है। डॉक्टर रमेश वर्मा जी, हमने कल ही देखा बागपत में भी akhilesh yadav ने यही किया। तो देखिए सिलसिला लगातार इस तरह की चीजों का चलता है, ये कोई रणनीति है या akhilesh yadav समझ नहीं पा रहे हैं?
नहीं रण नहीं देखिए, रणनीति तो नहीं है। रणनीति जब ये लोग टिकट देते हैं तो समीकरण देखते हैं, इसमें दो राय नहीं है कि वहाँ कौन जाति फैक्टर है और मेरा इतना वोट बैंक है, जब जुड़ जाएगा तो कौन जाति जीतेगी, तो ये सब गिनते हैं।
जी। जी।
वहाँ पर जो प्रतिद्वंदी का प्रत्याशी है वो कितना मजबूत है, ये सब देखते हैं, इसमें दो राय नहीं है। और कभी-कभी ये भी परिस्थितियाँ आ जाती हैं कि मान लीजिए इन्होंने टिकट दिया किसी को और बीजेपी से कोई बढ़िया सशक्त कैंडिडेट आ गया, तो फिर उनको लगता है ये तो बड़ा गड़बड़।
हम्म।
जैसे आप देखिए रायबरेली में कोई पार्टी जो है अपना प्रत्याशी घोषित नहीं कर रही है, कांग्रेस इंतजार कर रही है बीजेपी का और बीजेपी इंतजार कर रही है कांग्रेस का, एक भी स्थिति उत्पन्न होती है।
जी। जी जी।
जहां तक समाजवादी पार्टी की बात है, समाजवादी पार्टी अब तक नौ टिकट चेंज कर चुकी है, नौ। और जो अभी जो हाल में चेंज किया मेरठ का, मेरठ में सबसे पहले भानु प्रताप, उनका टिकट काटा, अतुल प्रधान विधायक है, उनका टिकट काट दिया।
हम्म।
अब जब उनका टिकट काट दिया तो उन्होंने कहा मैं इस्तीफा दे दूंगा, मैं ये कर दूंगा और मैं, और जब इस्तीफा देने की बात आ गई तो उसके बाद तुरंत क्या हुआ कि अखिलेश ने बुलाया अतुल प्रधान को और कहा, तो बयान से पलट के बोले नहीं साहब, अध्यक्ष जी का जो फैसला होगा वो। और उन्होंने वहाँ पर जो विधायक थे, पूर्व विधायक योगेश वर्मा, उनकी पत्नी सुनीता वर्मा को टिकट दे दिया, आज ही टिकट दिया। और जानते हो सिंबल कैसे आया?
हम्म।
हेलीकॉप्टर से सिंबल मंगाया गया। और देखिए इसका लोगों ने फायदा उठाना भी शुरू कर दिया। मुरादाबाद में एक अनोखा चुनाव हो रहा है।
जी।
मुरादाबाद में जो बसपा का प्रत्याशी है मोहम्मद इरफान सैफी, वो वोट जानते हो किसके नाम पे मांग रहा है?
हम्म।
वो वोट मांग रहा है वहां के जो सपा सांसद डॉक्टर एस टी हसन है, उनके नाम पर वोट रहा। वो जा रहा मुसलमानों के बीच में कह रहा भैया वो जो सपा सांसद डॉक्टर एस टी हसन है ना, वो मेरे बड़े भाई हैं, और बड़ी तारीफ करने लगता है, अरे साहब उन्होंने क्या काम किया, क्या विकास किया, और आप मुझको वोट दीजिए, हम भी उन्हीं के पद चिन्हों पर चलेंगे। और डॉक्टर एस टी हसन बेचारे बोल नहीं पा रहे।
जी।
क्यों नहीं बोल पा रहे? क्योंकि उनका भी टिकट काट दिया और उनकी जगह रुचि वीरा को दे दिया आजम खां के कहने से, जैसा प्रचलित भी है।
जी।
तो और एस टी हसन विरोध कर रहे हैं। तो अब देखिए फायदा कौन उठा रहा है वहां पर, बसपा का। और वो और जाकर मुसलमानों के बीच में खास तौर से घूम और कह रहे हैं मुसलमानों से जाकर के कि अब देख लो भैया अब ये स्थिति हो गई है, अब तुम्हारी लीडरशिप भी चली गई सब कुछ, तो अब आप हमको वोट दे दीजिए।
जी।
ऐसे लोग फायदे उठाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो सपा जिस तरीके से लगातार टिकटें में बदलाव कर रही है एंड मौके पर टिकटों में बदलाव किया जा रहा है, उससे जनता, कार्यकर्ता और खुद सपा के लोग इस समय असमंजस की स्थिति में, और कहीं ना कहीं इस असमंजस का फायदा भाजपा और बसपा बखूबी Uttar Pradesh में उठा रही है।